नमस्कार सर, मेरा नाम Raju है। ये बड़ा चक्कर है, सर बोलूँ, मैडम बोलूँ, दोस्त बोलूँ, काफ़ी सारी मैडम का फ़ोन आया है कि आप हमें कभी रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं, तो बड़ा दुविधा है। ये एफ I R serial देखे होंगे, उसमें मैडम सर बोला जाता है, तो मतलब इसके पीछे छुपा हुआ है, सर के पीछे मैडम लगा देना। मैं जो फिजिकल क्लास भी करता था ना, तो ऐसे ही बोलता था, नमस्कार सर मेरा नाम Raju है, तो वो बाकी चीज़ निकल नहीं पाता है। तो जितने भी दर्शक हैं, मैडम जो हैं, तो उनको ये सोचना है कि इसके पीछे छुपा हुआ है, मैडम सर के पीछे मैडम छुपा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज कि तीन ही बार tax वाले स्कीम में पैसा देना है और Lifetime के लिए छुटकारा है। ऐसे नहीं कि ट्रेडिशनल प्लान में देते जा रहे हैं पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल और हर साल tax rebate के लिए वो tax फाइल करते हैं। यहाँ पे एक ऐसा तरकीब है कि मात्र तीन बार पैसा देना है, उसके बाद Lifetime के लिए छुटकारा। कैसे करेंगे? मात्र तीन बार दिया, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख, तो साल कितना हो गया? एक साल, दो साल, तीन साल। चौथे साल ये फ्री हो गया। तीन बार पैसा दिया, चौथे साल जब पैसा देने का बारी आएगा डेढ़ लाख रुपया और, तो mutual fund E L S S में जो भी पैसा आप tax saving में पैसा डालते हैं, जो भी डाला वो तीन साल के लिए लॉक हो जाएगा। अगर आपने वन टाइम दिया डेढ़ लाख, तो ये पैसा छूटने के लिए चौथे साल फ्री होगा। ये पैसा जो दिया उसके अगले साल पांचवें साल फ्री होगा। ये पैसा जो दिया तो ये भी तीन साल के लिए बंद हो गया, बंधक में बंद हो गया ये, फिर ये छठे साल निकलेगा। अगर कोई SIP कर रहे हैं दस दस हजार रुपये पर मंथ का, तो आज जो SIP में पैसा गया वो तीन साल के लिए लॉक होगा। अगले महीना जो जाएगा वो तीन साल के लिए लॉक होगा। छह साल तक SIP चल रहा है, छठे साल में जो पैसा गया वो आगे तीन साल के लिए लॉक होगा। बहुत कंफ्यूजन है investors में कि टोटल तीन साल बोलेंगे, टोटल तीन साल उसी को बोलेंगे जो पैसा गया वो तीन साल के लिए लॉक। तो पैसा हर महीने अगर जा रहा है, जो भी घुसेगा पिंजड़े में तीन साल उसको भुगतना पड़ेगा, वो पिंजड़ा तीन साल भुगतना पड़ेगा। यदि एट्टी सी का बेनिफिट चाहिए तो जो भी पैसा जाएगा उस पिंजड़े में तीन साल लॉक हो जाएगा, तीन साल के बाद ही वहां से फ्री हो पाएगा। तो ये बात समझ में आ गया। अब जो भी ट्रेडिशनल प्लान कर रहे हैं, हर साल पैसा दे रहे हैं, तीन साल, चार साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल हो गया, फिर भी देते जा रहे हैं। यहाँ पे म्यूचुअल फंड में E L S S में ये फंडा है कि मात्र तीन साल दीजिए, तीन साल के बाद जैसे जैसे पैसा फ्री होते जाएगा उस पैसे को आप इन्वेस्ट कर दीजिए और ऑटो में वो री इन्वेस्ट होते जाएगा, आपको बार बार पैसा जमा करने का जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे क्वेश्चन होगा कि आप जो सा भी कंपनी में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं ट्रेडिशनल प्लान में, उन सब का अपना अपना मचमच फंड है, पता लगाइए और उस पैसे को डाइवर्ट कर दीजिए आप मचमच फंड के E L S S fund में, या tax saving बोलते हैं उसको, दोनों एट्टी सी के अंदर आता है, मतलब नाम एक ही है, tax saving बोलिए या E L S S बोलिए, इक्विटी लिंक सेविंग स्कीम। अब यहाँ पे ट्रेडिशनल प्लान में एक और चीज़ है मस्ती की पाठशाला में, वो क्या है कि आप डेढ़ लाख रुपए लगाते हैं, आपके पास आए कि डेढ़ लाख रुपए बचा लीजिए, वो मार्च जाने वाला है, पूरा tax आ जाएगा, कर लीजिए कुछ। तो आपने भी डर से, डर के ही होता है सारा काम, तो डर के आपने कर दिया। वो जैसे किया, पहले प्रीमियम पे बोलते हैं बीस परसेंट पच्चीस परसेंट मिनिमम तो इतना है ही अगर ट्रेडिशनल प्लान है तो बीस परसेंट गया। आप पैसा tax बचाने वाले थे दस परसेंट या बीस परसेंट के स्लैब में आ रहे होंगे, तो डेढ़ लाख का पंद्रह हजार बचा पाएंगे या पंद्रह दूनी तीस, तीस हजार बचा लेंगे। आपका पैसा री इन्वेस्ट होगा कितना, ट्रेडिशनल प्लान में तो पता ही नहीं होगा कितना इन्वेस्ट क्या, कुछ पता नहीं। यूलिप है तो पता भी चलेगा कि इतना पैसा इन्वेस्ट हुआ। एक लाख बीस हजार गया और धर्म खाते में कितना गया, तीस हजार। उससे तो अच्छा है कि दस परसेंट या बीस परसेंट के स्लैब में आते हैं, tax ही पे कर देते, तो पता नहीं है इसलिए आप ट्रेडिशनल प्लान कर रहे हैं। यदि बात करें म्यूचुअल फंड के tax saving का परफॉर्मेंस का, तो यहाँ देखते हैं, हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया है लास्ट टेन ईयर्स और एक लाख रुपया डाला किसी ने दस साल पहले, तो परफॉर्मेंस देखते हैं। एक्सिस लॉन्ग टर्म इक्विटी एक लाख रुपया वन टाइम का वैल्यू है, डेढ़ लाख रुपया वहाँ मेंशन करने का जगह नहीं है, मतलब कैलकुलेटर पे एक या दो पाँच ऐसे लिख सकते हैं। तो एक लाख रुपया किया है, एक लाख का वैल्यू है चार लाख छत्तीस हज़ार, पंद्रह परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दिया है पिछले दस साल में। S B I long term equity का बात करें दो हज़ार तेरह में एक लाख रुपया वन टाइम का वैल्यू है तीन लाख तिहत्तर हज़ार, चौदह परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दिया है। इसी तरह से निपॉन इंडिया का बात करते हैं, एक लाख का वैल्यू साढ़े तीन लाख रुपया बनाया है तेरह दशमलव वन थ्री परसेंट के रेट से। I C I C I long term equity की बात करते हैं, एक लाख का वैल्यू तीन लाख बिरानवे हज़ार, चौदह परसेंट के रेट से। तो इसी तरह से तेरह चौदह पंद्रह आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं लंबे समय तक tax saving में पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो यहाँ भी वेल्थ क्रिएशन का एक अच्छा जरिया है। अब यहाँ पे फ्लो चार्ट देखते हैं कि मचमच फंड में अगर किए तो क्या होगा। यहाँ पे हमने फंड सेलेक्ट किया है I C I C I potential long term equity, डेढ़ लाख रुपया दिया, तीन ही बार दिया, tax स्लैब बीस परसेंट में आ रहे हैं मान लेते हैं दो हज़ार पाँच से अगर किसी ने शुरू किया था। एक चार्ट है, कुछ ना कुछ ईयर डालना पड़ेगा, और तीन बार दिया तो देखते हैं डेढ़ डेढ़ लाख रुपया करके तीन बार दिया, उसके बाद देना बंद कर दिया। अब ये जो पैसा फ्री हुआ दो हज़ार आठ में ये पैसा री इन्वेस्ट हो गया। अब फिर दो हज़ार छह वाला जो पैसा गया दो हज़ार नौ में री इन्वेस्ट हो गया। इसी तरह से करके वो सारा पैसा तीन बार में यहाँ आ गया। अब यहाँ पे जो पैसा देख रहे हैं ये वाला आ गया यहाँ। इसी तरह से करते करते आज दो हज़ार बाईस तक ये पैसा चला गया।
तो यहाँ देखते हैं टोटल जो पैसा गया, ये टोटल पैसा गया है साढ़े चार लाख रुपया। तीन ही बार दिया, डेढ़ डेढ़ डेढ़, साढ़े चार चला गया। आज इसका वैल्यू है, यदि परसेंटेज के रूप में कैलकुलेट करेंगे तो इसका परसेंटेज आया है तेरह दशमलव फोर, मतलब तीन बार लगाया और उसके बाद छोड़ दिया, ऑटो में वो घूमते रहा, घूमते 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 साढ़े चार लाख का वैल्यू जो है यहाँ पे हुआ सैंतीस लाख तिरानवे हजार टोटल वैल्यू। और इसका परसेंटेज कॉम्बिनेशन बना ब्याज बराबर मूलधन गुना समय गुना दर, वो दर जो है ये आया बटे एक सौ लगा दीजिएगा बाद में, वो दर आया तेरह परसेंट का। तो इस तरह से करके मचमच फंड में तीन बार पैसा दिया फ्री। मार्च कब आएगा, फरवरी कब आएगा, अप्रैल आ गया, ये वो सब खत्म। अगर आप एस I P भी कर रहे हैं, एस I P कर रहे हैं, तीन साल पैसा दिया, झोंक दिया, अब आगे नहीं देना है tax saving में। वो जो एक साल पहले था फ्री हुआ, उस फ्री वाले पैसे को झोंक दीजिए, फिर से री इन्वेस्ट। तो ये सब तरकीब जो है star S I P mutual fund में आके आप ज्ञान बटोर सकते हैं। आगे जो है अगर आप एडवाइजर हैं, आप चाहते हैं कि इस तरह का रिसर्च जो अभी कैलकुलेटर दिखाया, इस तरह का तामझाम चाहिए, तो छः हज़ार साल का आप लेके ऑप्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर है, ग्रुप है, उसमें जुड़िए और इस तरह का रिसर्च ले सकते हैं अपने इन्वेस्टर को एजुकेट करने के लिए और खुद भी एजुकेट होने के लिए। आपको फुल वेबसाइट बनाना है म्यूचुअल फंड का, जैसे बड़े बड़े ब्रांड चला रहे हैं, फुल ट्रांजेक्शन वगैरह बी एस ई से सब कुछ होगा। दस हज़ार रुपये पर मंथ देना है, बीस महीना तक दो लाख झोंक दिए, उसके बाद मात्र पाँच हज़ार रुपये पर मंथ मेंटेनेंस देना है Lifetime तक। एक बार वेबसाइट बना लिया, जनरेशन दर जनरेशन चलते रहेगा। ये खोपड़ी सोच भी नहीं सकता है कि हम अपना वेबसाइट, अपना ऐप कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं, सबके लिए खुल गया है। ऐसा नहीं कि B S E stock exchange ने बड़े बड़े प्लेटफॉर्म के लिए, अमीर लोगों के लिए द्वार खोला है और हमारे लिए नहीं खोला है, हमारे लिए भी खोला है। बस इतना ही पैसा झोंकना है, दो लाख रुपया वन टाइम, उसको आसान कर दिया है दस दस रुपये पर मंथ से और पाँच हज़ार रुपये पर मंथ मेंटेनेंस। तो जितना भी आप सब कुछ देख रहे हैं, कैलकुलेटर है, रिसर्च है, ट्रांजैक्शन है, सब कुछ यहीं पे मिलेगा आपको। इसी तरह म्यूचुअल फंड के बारे में और कुछ जानना है, इन्वेस्टमेंट के बारे में जानना है, तो इस नंबर पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। आप म्यूचुअल फंड में पहली बार इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो दिए हुए ऐप में रजिस्ट्रेशन करने के बाद हमसे जुड़ सकते हैं। ऐप का और मेरी सर्विस का Lifetime कोई चार्ज नहीं है। वीडियो अच्छा लगे तो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में दोस्तों के बीच इसे जरूर शेयर करें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you so much.